हेलो फ्रेंट स्वागत आप सभी का आपके अपनी यूट्यूब चैनल All In One T.E.T. में दोस्तों इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ दिवाली और छट को लेकर बड़ी ख़बर है सभी सिक्षकों के लिए ये सुचना जो है वो महत्पुन है तो चलिए फ्रेंट्स बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और जानते हैं संबंधित जनकारी को उससे पहले जो इस चैनल पर नविजित कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे बगलन बेल आइकनों से प्रेश कर लिजे ताकि सिक्षा विभाग से संबंधित कोई भी बड़ी छोटी अपडेट का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके तो फ्रेंट्स पढ़ते हैं वीडियो की तरफ और जानते हैं संबंधित जनकारी को दिवाली और छटपर अवकाश में सिक्षकों ने किश्ण सोधन की मांग की है सिक्षक नेता ने निदेशक शिक्षा विभाग को पत्र भेजा है पत्र में कहा गया है कि इन महत्पुन तेवारों के दोरान चुट्टी की और प्रियापतता से सिक्षकों और शिक्षकेतर कर्मीयों को ब्यक्तिकत वा परिवारिक ताइत्वनी भाने में कटनाई हो रही है दिवाली और चट जैसे तेवार न केवल धान में कोहत्पुन रखते हैं बलकि यह भी औसर होते हैं जब परिवार के सदसे एक साथ मिल करते हुआ तेहवारी तैयारी करते हैं विसेश रूप से महिला सिक्षको की घरिर जिम्मदारिय का हवाला देते हुए सरकार से अपिल की गई है कि आवकास में कड़ोती करना उनके साथ अन्याय होगा पत्र में यह भी बताया गया है कि छट व्रत विहार का एक परमुक्ते हुआर है जिसमें परिवार के सदसे ओका योगदान तेहदी होता है इस तेहवार की तैयारी दिवाली के बाद से ही सुरू हो जाती है और व्रतियों को इसके लिए शुदता और पवितरता के साथ तयारी करनी होती है वरतमान में कई सिक्षक कोकी नियुक्ती ग्रामिन छेतरों में की गई है जहां आवागमन के शादनों की कमी के करन दिवाली में एक दिन की छुट्टी में उनके लिए घर पहुचना और पूरा विद्याले में समय पर लोट पाना मुस्किल हो जाता है इसलिए 30 अक्तूब को पूर्ण निष्टा और उलास के साथ मना सके सिक्षक निता अनंद पुषकर ने अवकास में संसोधन के लिए निदेशा को भिजा पत्र 30 अक्टूबर छोटी दिवाली से 8 अक्टूबर चट के पारन तक अवकास की मांग की वीडियो को अंतक देखने के लिए आप सभी करे देखने माइ